नमस्कार, prime tv पर श्वेता के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम Health Mantra, जिसमें हम हर बार अलग-अलग सेगमेंट्स पे बात करते हैं और आज हमारा सेगमेंट है Plastic Surgery, जिसके लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं doctor Manoj Singh, plastic surgeon, जिनसे हम जानेंगे कि Plastic Surgery क्या होती है और किस तरीके से इसे किया जाता है। तो आइए सीधे बात करते हैं डॉक्टर मनोज सिंह से। सर, आज के डॉक्टर्स कॉर्नर में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। हम बहुत ही आभारी हैं आपके कि आज आपने अपना कीमती वक्त हमारे स्टूडियो को दिया।
नमस्कार, देश की जनता को डॉक्टर मनोज सिंह का नमस्कार। और इस पांडेमिक के दौर में सभी लोग आरोगित रहें, ऐसी हमारी भगवान को प्रार्थना है।
सर, हम आज Plastic Surgery पे बात करने वाले हैं, तो हम जानना चाहेंगे कि सबसे पहले आप हमारे व्यूअर्स को ये बताएं कि, अ, बेसिकली Plastic Surgery होता क्या है।
जी, हमारे टीचर्स ऐसा कहते थे कि when you are describing any definition, जब आप किसी चीज़ की परिभाषा कहते हैं तो it should be included inverted comma, वो पूरा का पूरा डिफाइन होना चाहिए। तो पहले मैं आपको एक डेफिनेशन बता देता हूँ। तो plastic surgery is a department of surgery, restoration, reconstruction and alteration of the human body. This is a department of surgery for restoration, reconstruction and alteration of human body. This is the medical definition. Now, what is, uh, ज़्यादातर लोगों में एक मिसनोमर रहता है कि Plastic Surgery को प्लास्टिक से जोड़ देते हैं, जबकि Plastic Surgery में प्लास्टिक का कोई मतलब नहीं है। बिकॉज जो Plastic Surgery में प्लास्टिक वाला शब्द है वो ग्रीक शब्द है प्लास्टिकोस। इसका मतलब होता है मोल्डिंग और स्कल्पचिंग समथिंग, किसी चीज़ को शेप देना। तो ये इस ग्रीक शब्द से इस का उद्भव हुआ है और बाद में धीरे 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 करके ये जो है एक Plastic Surgery जो है एक ब्रांच का उद्भव हुआ, जिसको फिर बाद में अभी उसमें कॉस्मेटिक्स और बहुत सारी चीज़ों को जोड़ दिया गया है। तो बेसिकली इसमें है कि restoration, reconstruction and alteration of human body, ये Plastic Surgery का काम है।
डॉक्टर साहब, हम ये जानना चाहेंगे कि ये जो Plastic Surgery है कितने तरह से होती है?
इसमें जो Plastic Surgery है ये कुल तीन तरह से हो सकती है। एक होता है जनरल Plastic Surgery, जिसमें कि अथवा तो जिसको हम ये जो तीन शब्द मैंने आपको कहे हैं यही इनका क्लासिफिकेशन भी है, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन ये है कि पहला है रेस्टोरेशन, यानी कि जनरल Plastic Surgery के जहाँ पे किसी को चोट लग जाती है, कोई आदमी जल जाता है, तो उसकी सबसे पहली बात है कि उसको बचाया जाए, उसकी जो शरीर का शेप है, जो शरीर की बनावट है, उसमें कम से कम डैमेज हो, इस तरह से उसको ट्रीटमेंट दिया जाए। उसमें मेडिकल मैनेजमेंट होता है, कुछ सर्जिकल मैनेजमेंट्स होते हैं, वो एक अलग चर्चा का विषय है, कभी किसी और सेक्शन में हम आपको डिटेल में उन चीज़ों के बारे में बताएंगे। लेकिन बेसिक Plastic Surgery में हमको किसी भी बीमार आदमी को, उसको चोट लगी है या फिर वो जला हुआ है या किसी अन्य कारण से शायद उसको जन्मजात कोई प्रॉब्लम है, उसको हमको उस हालत को मेंटेन रखना है। दूसरी चीज़ होती है रिकंस्ट्रक्शन, मतलब किसी चीज़ को बनाना। जैसे किसी का एक्सीडेंट हुआ, उसकी नाक कट गई, किसी के कान कट गए, किसी के होठ कट गए, तो इन चीज़ों को जो बनाना है, किसी की उंगली कट गई है उसको जोड़ना है, तो इसको बोलते हैं रिकंस्ट्रक्शन, उसको फिर से जो है नया बनाना। और तीसरा है अल्टरेशन, जो कि कॉस्मेटिक का पार्ट है, that is called the aesthetic surgery. तो प्लास्टिक का सर्जरी के दो कंसेप्ट है, एक जहां पे पेशेंट को जरूरत है और एक दूसरा एक कंसेप्ट है cosmetic surgery का, जहां पे लोग अपनी मर्जी से अल्टरेशन करवाना चाहते हैं कि भाई आज मेरे बाल नहीं है। देखिए सुंदरता क्या है कि हर आदमी को सुंदर दिखना, हाँ, हर आदमी को सुंदर दिखना उसका मूलभूत अधिकार है। तो सुंदर दिखने के लिए उसको कैसे दिखना है, वो आईने में अपना चेहरा देख के चाहता है कि भाई मेरे बाल घने होने चाहिए, मेरे बाल छोटे होने चाहिए, मेरे बाल बड़े होने चाहिए। तो वो जो सर्जरीज है, मतलब अल्ट्रेशन जो है उससे कुछ अलग करना, that is cosmetic surgery. और वो एस्थेटिक सर्जरी एक अलग ब्रांच है जिसके बारे में डिटेल में हम बाद में बात कर सकते हैं। तो बेसिक Plastic Surgery के तीन पार्ट हैं। पहला है कि किसी को बचाना, सेकंड है रिकंस्ट्रक्शन और थर्ड है अल्ट्रेशन, जहाँ पे कि हम उसका कॉस्मेटिक से उसकी कोई चीज़ को चेंज कर दें। तो ये तीन तरह की बातें इसमें होती हैं।
अच्छा डॉक्टर, हम ये जानना चाहते हैं कि जैसे Plastic Surgery की हम बात कर रहे हैं तो plastic surgery and cosmetic surgery, हमारे व्यूअर्स जानना चाहते थे कि plastic surgery and cosmetic surgery में क्या डिफरेंस।
हाँ, मैंने जो कहा दोनों में बस यही है कि Plastic Surgery जो है वो मेडिकल साइंस का एक ऐसा विभाग है जहाँ पे हमको बीमार आदमी को ट्रीट करना है, और cosmetic surgery एक ऐसी सर्जरी है जहाँ पे आदमी को अपने हिसाब से अपनी बॉडी पार्ट्स को अल्टर करने हैं।
जैसे आज मेरे बाल नहीं है और मुझे हेयर ट्रांसप्लांट करके बाल उगाने हैं तो ये हो गया cosmetic surgery. लेकिन जैसे एक आदमी जल जाता है, अब जलने के बाद उसकी स्किन खराब हो गई है, अब और जलने के बाद की भी एक ट्रीटमेंट होती है, फिर वो हील होगा, फिर उसके बाद उसके ऊपर ग्राफ्ट लगाया जाएगा। ये जो पूरी सर्जरी है ये Plastic Surgery है। और जो दूसरी मैंने बताई वो cosmetic surgery है। तो cosmetic surgery आदमी अपनी विलिंगनेस से करवाता है, अपनी इच्छा से करवाता है, और उसकी अलग-अलग टाइप्स होते हैं जिसकी किसी को मतलब जो अच्छा लगेगा उस तरह से आदमी अपने चेंजेस करवाता है।
अच्छा डॉक्टर साहब, ये है कि Plastic Surgery जिस टाइम की जाती है उस टाइम पीरियड में ये है कि Plastic Surgery से पहले क्या चीज़ ध्यान देने वाली बातें होती हैं, Plastic Surgery से पहले एंड then plastic surgery के बाद में हम किन बातों पे मेन ध्यान देते हैं?
जी, Plastic Surgery में सबसे ज़्यादा जो ध्यान देने वाली बात है कि सबसे पहले तो मैंने कहा कि जैसे दो बातें हैं Plastic Surgery की, एक तो जहाँ ज़रूरत है तो वो डिसीजन तो हमको डॉक्टर के हाथ में देना ज़्यादा बढ़िया है कि जहाँ पे पेशेंट जल गया है या उसको ज़्यादा चोट लग गई है तो वो, उस परिस्थिति में पेशेंट का निर्णय बहुत इंपॉर्टेंस नहीं रखता है, वो उसका ट्रीटमेंट मेडिकल पैथी के हिसाब से ही होता है। लेकिन जब बात होती है कि cosmetic surgery की, जैसे वही पेशेंट जब ठीक हो जाता है, अब उसके बाद उसको सर्जरी करवानी है, किसी को फेस पे थोड़ा दाग है तो वो हटाना है, या कहीं पे कॉन्ट्रैक्चर है तो वो रिलीज़ करवाना है, तो उस विषय में अपने डॉक्टर से यह जान लेना बहुत जरूरी। Plastic Surgery की जो कल्पना है लोगों के मन में वो ऐसी है कि बिल्कुल वो बदल जाएगा या ऐसा हो जाए, ऐसा कुछ नहीं होता है। ओके, और अगर होता भी है तो वो उसको समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि अल्ट्रेशन यानी ऐसा कोई जादू नहीं है कि आदमी हाथ घुमाएगा और सब कुछ बदल जाएगा। तो हम क्या करते हैं कि भाई उसमें इस तरह से चेंजेस आएंगे, अगर किसी का कॉन्ट्रैक्चर है तो उसका हाथ और सारी परिस्थितियों के हिसाब से कितना मुड़ पाएगा, तो यह समझना बहुत ज़रूरी है कि आदमी इस गलतफहमी में ना रहे कि मेरा ऐसा हो जाएगा। तो डॉक्टर के साथ जुड़ाव दूसरी बीमारियों से Plastic Surgery में ज़्यादा होना चाहिए, ताकि वो अच्छे से ये बात समझ सके कि हमारे बीमारी में हमको इतना फ़ायदा होगा, क्योंकि Plastic Surgery में कभी भी हंड्रेड परसेंट नहीं होता है, कुछ प्लस माइनस रहता है। जैसे स्किन का कलर है, टेक्सचर है, ग्लो है, कहीं ना कहीं फ़र्क पड़ता है जब हम दूसरी चीज़ को लगाते हैं, तो वो समझना बहुत ज़रूरी है और वो लंबे समय तक उसकी देखभाल के लिए भी ज़रूरी
जी डॉक्टर साहब, जो लोग Plastic Surgery कराते हैं क्या उनको कोई डाइट भी फॉलो करनी पड़ती है? कुछ डाइट प्लान फॉलो करना पड़ता है कि ऑपरेशन जिस टाइम हुआ है, जैसे कई लोग जब पेयरिंग कराते हैं तो उसमें पेयरिंग के टाइम पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं कि आप ये नहीं खा सकते हैं, तो क्या Plastic Surgery के टाइम पे भी ऐसा कुछ रहता है कि आपको थोड़ा सा डाइट पे ध्यान रखना पड़ता
है। डाइट का देखिए ऐसा है कि कुछ चीज़ें तो बहुत ज़रूरी हैं, जैसे कि आ, पहले टेस्ट भी होते हैं और आयरन से रिच डाइट होनी चाहिए, प्रोटीन से रिच डाइट होनी चाहिए, जिससे हीलिंग अच्छी आए, क्योंकि Plastic Surgery हीलिंग की ब्रांच है। जितनी जल्दी और जितना बढ़िया हील करेगा उतना रिजल्ट अच्छा मिलेगा आदमी को। वो ऑपरेशन के बाद अच्छी डाइट नहीं लेगा तो उसकी हीलिंग अच्छी नहीं आएगी, उसका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। इसलिए आयरन, कैल्शियम, विटामिन से रिच डाइट लेनी चाहिए, प्रोटीन से रिच डाइट लेनी चाहिए। सेकंड, कुछ मिसनोमर्स हैं जो कई बार लोग जैसे खट्टा नहीं खाना चाहिए, ऐसा किसी बुक में नहीं लिखा है। ये हमारे भ्रांतियां धीरे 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 दस लोगों को कई खट्टा खाया और कुछ हो गया तो लोगों के मन में एक डर बैठ जाता है कि हम खट्टा खाएंगे तो हमको इन्फेक्शन हो जाएगा, जबकि इन्फेक्शन के और भी बहुत सारे कारण हैं जिनके नाते इन्फेक्शन होता है। तो उन भ्रांतियों को डॉक्टर की जिम्मेदारी है कि उनको दूर करे कि भाई विटामिन सी जो है वो हीलिंग में मदद करता है, ऐसा कुछ समझा के उन चीज़ों को अवॉइड किया जाए कि खट्टे से मतलब ये होता है कि जो गरिष्ठ चीज़ें हैं वो गरिष्ठ चीज़ें ना खाई जाए, ना कि खट्टे में बिल्कुल जो खट्टी चीज़ है या विटामिन सी से रिच चीज़ें हैं वो नुकसान करती हैं।
डॉक्टर साहब, आप एक कुछ भ्रांतियों की बात कर रहे थे, आप ही हमने आपने बात की भ्रांति की जिसमें विटामिन सी या खट्टा खाने की बात की, क्या ऐसी कुछ और भ्रांतियां भी हैं जो दिमाग में लोगों की बनी रहती हैं?
जी हाँ, खाने के प्रति लोगों के मन में बहुत है कि जैसे ये खा लेंगे तो ठंडा हो जाएगा, इसकी तासीर ठंडी होती है, इसकी तासीर गर्म होती है। तो हम आपको बताएं कि खाने का एक ही पैटर्न है कि हमको सीजनल चीज़ें खानी चाहिए। जिस सीजन में जो चीज़ उग रही है या पैदा हो रही है वो सबसे बेस्ट है हमारे शरीर के लिए। तो आदमी को वही चीज़ें खानी चाहिए कि जो उस सीज़न में ज़्यादा उगती हैं, हमेशा वो शरीर के लिए फ़ायदेमंद है। यह हमारा आयुर्वेद भी कहता है। तो भ्रांतियाँ ये हो जाती हैं कि उस सीज़न में वो चीज़ अच्छी होती है, लेकिन लोगों के आ, मतलब विचारों के नाते से, लोगों के कहने सुनने के नाते से आदमी वो चीज़ नहीं खाता है। तो इन चीज़ों पे काफ़ी कुछ डॉक्टर को समझाना चाहिए पेशेंट के सवाल के हिसाब से।
डॉक्टर साहब, आपने अभी ग्राफ्ट सर्जरी के बारे में भी हम लोग बात कर रहे थे, तो ग्राफ्ट सर्जरी एक बेसिकली एक पैच पैटर्न है जो कहीं से स्किन हम लेके देन दूसरी जगह पे पैच करते हैं। तो क्या वो पैच करने के बाद क्या वो पैच हमेशा फॉरएवर मतलब दिखता है या कुछ टाइम पीरियड में वो रिकवर कर जाता है?
आ, ये डिपेंड करता है, क्योंकि पैच दो तरह के होते हैं। एक होता है कि सुपरफिशियल ग्राफ्ट होता है और एक फुल थिकनेस ग्राफ्ट होता है। तो जो फुल थिकनेस ग्राफ्ट होता है उसमें पैच कम दिखता है और जो सुपरफिशियल ग्राफ्ट होता है उसमें पैच दिखता है। लेकिन सुपरफिशियल ग्राफ्ट लेने की साइट्स बहुत सारी हैं जहाँ से हम ले सकते हैं। तो यह डिपेंड करता है कि कितना, लेकिन एकदम नॉर्मल कभी नहीं हो सकता, ठीक है। थोड़ा सा डिफरेंस तो रहता है, क्योंकि जब भी हम कोई स्किन लेते हैं तो किसी दूसरी जगह से लेते हैं, तो थोड़ा बहुत फ़र्क रहता है, लेकिन वो इतना होता है कि आप थोड़े से कॉस्मेटिक का यूज करके उसको मास्क कर सकते हैं। आप किसी भी ओकेजन में जाएंगे तब आपको बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि ऐसा कुछ आपका सर्जरी हुआ है। हाँ, ये है कि आप बहुत नज़दीक से कोई देखेगा तो थोड़ा सा उस पर दाग पता चलता है।
जी डॉक्टर साहब, अभी हम लोग ग्राफ्ट के लिए बात कर रहे हैं, तो आप हम किस जगह से ग्राफ्ट लेना है ये आप किस तरीके से डिसाइड करते हैं?
जी देखिए, इसमें क्या है, जैसा मैंने बताया कि ग्राफ्ट दो तरह के होते हैं, एक सुपरफिशियल थिकनेस का होता है, एक डीप थिकनेस का होता है। तो स्किन के दो पार्ट हैं, एक है एपिडर्मिस और एक है डर्मिस। तो जो ऊपर का पार्ट है उससे और थोड़ा सा डर्मिस का पार्ट लेके जब लेते हैं तब वो पतला सा ग्राफ्ट बनता है, ठीक है। दूसरा, जब उसके नीचे का पूरा डर्मिस ले लेते हैं तब वो फुल थिकनेस ग्राफ्ट हो जाता है। फुल थिकनेस ग्राफ्ट जो है गले पे, चेहरे पे, मत्थे पे लगाने के लिए ज़्यादा बढ़िया होता है, क्योंकि उससे स्किन का ग्लो बढ़िया आता है। अब फुल थिकनेस ग्राफ्ट अगर लेना हो तो उसके लिए ग्रोइन, ग्रोइन, एब्डोमेन, पेट का भाग, ये जो अपनी पसलियां हैं इसके ऊपर का भाग, कान के पीछे का भाग, यहाँ से ले सकते हैं। जबकि जो पतला वाला ग्राफ्ट है वो ज़्यादा मात्रा में चाहिए होता है, जैसे बर्न सर्जरी वगैरह में, तो उसके लिए दोनों थाइस के भाग होते हैं, क्योंकि थाइस के भाग ज़्यादातर कपड़ों से ढके होते हैं और उससे हम बड़ी मात्रा में ग्राफ्ट को निकाल सकते हैं, इसलिए हम थाइस का उपयोग सबसे ज़्यादा करते हैं ग्राफ्ट लेने के
डॉक्टर साहब, ग्राफ्ट जो लेने की बात है तो क्या ग्राफ्ट हम जिस पर्सन की हम सर्जरी कर रहे हैं उसी की बॉडी से ही लेते हैं या हम किसी और की बॉडी से भी ले सकते हैं?
लिए। और की बॉडी से जो ग्राफ्ट लेने वाली बात है उसमें ऐसा है कि एक बेसिक फंडामेंटल है इम्यूनिटी का। जैसे आप लोगों ने ट्रांसप्लांट की बात सुनी होगी, तो ये भी एक तरह का ट्रांसप्लांट है। अगर हम दूसरे से, एक व्यक्ति से दूसरे में ग्राफ्ट लगाते हैं, इसको एलोग्राफ्ट बोलते हैं। अब ये प्रॉब्लम इसमें है कि इसमें रिजेक्शन रेट ज़्यादा होता है, इसलिए जहाँ तक हमको ग्राफ्ट अवेलेबल हो हमको उसी आदमी का ग्राफ्ट लगाना चाहिए, ठीक है। तो जो स्किन ग्राफ्ट है it's a part of transplant if we are doing from other person. अब ट्रांसप्लांट के अपने जो है ड्रॉबैक्स हैं, ग्राफ्ट रिजेक्ट रिजेक्ट हो जाता है, उसको स्टेरॉइड्स देने पड़ते हैं, जबकि अगर उसी व्यक्ति का ग्राफ्ट लगाते हैं तो उसमें हीलिंग के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, उसमें मैचिंग के चांसेस ज़्यादा रहते हैं और उसमें कॉम्प्लिकेशन कम आते हैं, इसलिए ज़्यादातर उसी के ग्राफ्ट लिए जाते हैं।
सर, ग्राफ्ट लेने से पहले क्या कुछ पर्टिकुलर कुछ टेस्ट भी किए जाते हैं कि उससे पहले टेस्ट कर लिया जाए और क्या?
अगर अगर उसी व्यक्ति का ग्राफ्ट लेना है तो हमको रूटीन ब्लड टेस्ट लेने होते हैं कि वो व्यक्ति ग्राफ्ट उसकी हीलिंग प्रॉपर आएगी या नहीं आएगी, ठीक है। तो जो प्राइमरी उसका ब्लड टेस्ट है, उसका डायबिटीज़ का टेस्ट है, उसके और सारे वायरल मार्कर्स वगैरह हैं, वो करने होते हैं। इसके अलावा और कोई ज़्यादा टेस्ट की इसमें ज़रूरत नहीं होती है।
अगर डॉक्टर साहब आपने अभी बोला कि अगर हम उसी पर्सन का टेस्ट अगर ग्राफ ले रहे हैं तो हमें बहुत ज़्यादा टेस्ट की रिक्वायर्ड नहीं होती, बट इन केस अगर हम उस पर्सन का ग्राफ नहीं ले पा रहे हैं और हम किसी और पर्सन से ले रहे हैं, उस टाइम पे कौन से टेस्ट होते हैं? क्या उस टाइम पे हम स्किन भी मैच करते हैं कि स्किन?
यस, सबसे बड़ी बात है कि उसका ब्लड ग्रुप और मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं जो टेस्ट करने पड़ते हैं, ठीक है, उसके। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि ग्राफ्ट में ज़्यादातर हमको उसी आदमी का ग्राफ्ट लेना चाहिए, क्योंकि ये सर्जरी ऐसी है कि इसमें दूसरे का डोनर साइट पे हीलिंग नहीं आता है तो कॉम्प्लिकेशन बढ़ते हैं। तो शरीर में ऐसा बहुत रेयरली होता है कि हमको दूसरे के ग्राफ्ट लेने पड़े, तो उसके लिए उसकी मैचिंग होती है, वो एक लेबोरेटरी टेस्ट की प्रोसेस है जो पूरी की जाती है। लेकिन जहाँ तक बनता है कि हम लोग दूसरे का ग्राफ्ट नहीं लेते हैं जिससे कि उसकी हीलिंग अच्छी आए।
सर, इस सर्जरी के सक्सेस होने के कितने परसेंट चांसेस रहते हैं?
नहीं नहीं, पूरे चांसेस हैं अगर डॉक्टर पूरी केयर लेके, जैसे डोनर साइट है जहाँ से वो ग्राफ्ट ले रहा है और रेसिपिएंट साइट है, दोनों को तैयार करता है, पेशेंट की प्रॉपर केयर ली जाती है, उसके रिपोर्ट्स बराबर रहते हैं, तो इसमें रिजल्ट जो है वो मोर देन 90%, 100% तो कहना गलत होगा किसी भी चीज़ में, लेकिन मोर देन 90% ग्राफ्ट चिपक जाते हैं और बहुत अच्छा रिजल्ट देते हैं।
सर, आप जिनका Plastic Surgery हुई है उनको कितने टाइम पीरियड तक ऑब्जर्वेशन में रखा जाता है ताकि ये पता चले कि सर्जरी जो है कि वो सही हुई है या नहीं हुई है?
किसी भी हीलिंग का जो हीलिंग एक शब्द है अंग्रेजी में सभी लोग जानते हैं, इसकी जो प्रोसेस है वो कम से कम तीन से छः हफ्ते की होती है। तो कम से कम उसको तीन से छः हफ्ते तक तो डॉक्टर के कंसल्टेशन में रहना चाहिए। जहाँ तक ग्राफ्ट के हीलिंग का सवाल है वो दो हफ्ते में बढ़िया से हील हो जाता है, लेकिन उसकी आगे की थोड़ी केयर कि उस पर चोट ना लग जाए या उस पर इन्फेक्शन ना हो जाए, इसके लिए उसको कम से कम चार से छः हफ्ते तक फॉलोअप में रहना चाहिए।
डॉक्टर साहब, हम जैसे आपने वैसे तो आपके ऑब्जर्वेशन में है तो ऑब्जर्वेशन में आपको पता चलता है कि आ, कि ये चीज़ ना की जाए, बट अगर आ, क्या ऐसा होता है, मतलब किस तरीके से आप जज करते हैं कि ये सही डायरेक्शन में आ, हील कर रही है और आ, सही डायरेक्शन में हील नहीं करते हैं, किस तरीके से आप इसको जज करते हैं?
जी, ये Plastic Surgery का जो हार्ट है वो है ड्रेसिंग।
तो जब Plastic Surgery के बाद का हमेशा अगर आप कभी अनुभव की होंगी तो Plastic Surgery एक ऐसी ब्रांच है जहाँ पे सारी ड्रेसिंग plastic surgeon खुद करने की कोशिश करता है। उसका कारण यही होता है कि वो घाव को देखने के बाद ये पता चलता है कि इसकी हीलिंग कैसी हो रही है, और उस हिसाब से मेडिकेशन का अल्ट्रेशन या उसकी ड्रेसिंग में कोई मॉडिफिकेशन करना है तो वो आदमी को करना चाहिए। तो मेरी सलाह ये रहती है कि Plastic Surgery में ड्रेसिंग सर्जन को खुद करना चाहिए ताकि उससे उसकी हीलिंग जो है अच्छी बनी रहे।
डॉक्टर साहब, वैसे तो आप डॉक्टर को ड्रेसिंग करनी चाहिए, लेकिन कुछ टाइम पीरियड बाद जब पेशेंट जो हैं आप जब उनको डिस्चार्ज कर देते हैं, आफ्टर that patient को क्या ध्यान देने वाली बातें होती हैं, क्या चीज़ वो ध्यान दे कि बाद में उसको कोई प्रॉब्लम ना हो?
जी, इसमें ऐसा है कि जैसे एक बार अगर ग्राफ्ट चिपक जाता है तब तक तो डॉक्टर को खुद ड्रेसिंग करनी चाहिए, और एक बार लगता है कि अब ग्राफ्ट चिपक गया, अब उस पर किसी ड्रेसिंग की ज़रूरत नहीं है, तो फिर उस पर कोकोनट ऑयल लगाना है या फिर कोई मॉइस्चराइजर क्रीम लगानी है। ये सिंपल सी प्रोसेस होती है, कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है जिसके लिए डॉक्टर की ज़रूरत है। वो पेशेंट खुद ही घर पे अपना केयर कर सकता है।
डॉक्टर, अभी जैसे आप जान ही रहे हैं 2020 से को कोविड एक चल रहा है, कोविड काल चल रहा है, उस दौरान क्या ये Plastic Surgery के केसेस बंद हो गए हैं या अभी भी लोग Plastic Surgery करा रहे हैं?
नहीं, जैसा मैंने आपको बताया कि प्लास्टिक Plastic Surgery के दो विभाग हैं। एक तो ऐसा है कि जहाँ पेशेंट की ज़रूरत है, उसको बहुत ज़रूरी है, वो तो Plastic Surgery की ब्रांच चल रही है। लेकिन जो cosmetic surgery है, चूँकि ये अपने मर्जी की चीज़ है, इसलिए अभी इस पे काम कम हो रहा है, क्योंकि इस पांडेमिक में नहीं चाहते हैं लोग रिस्क लेना। लेकिन जो बेसिक Plastic Surgery का काम है, वो सारा काम जो है वो चल रहा है और वो करना पड़ेगा, वो बहुत ज़रूरी है।
और डॉक्टर, इनका जो जितना भी मेडिसिन है, जो मेडिकेशन है, वो कितने टाइम पीरियड तक रन करता है, मतलब कितने टाइम पीरियड तक चलता है? छः महीने आपको मेडिसिन लेनी ही है या एक साल तक इनका चलेगा, तो वो क्या चीज़?
नहीं नहीं, ऐसा Plastic Surgery का कोई नहीं है कि छः महीने तक कोई दवा लेने की ज़रूरत होती है। जब ग्राफ्ट हील हो जाता है, पेशेंट रिकवर हो जाता है, उसके बाद अगर उसको कोई जैसे ब्लड की कमी है या विटामिन की कमी है तो मल्टीविटामिन या फिर आयरन के टेबलेट्स लेने पड़ सकते हैं। इसके अलावा कोई लंबी मेडिकेशन की ज़रूरत नहीं होती।
और डॉक्टर, हम ये जानना चाहेंगे कि जो ये Plastic Surgery का जितना भी एक्सपेंस है, तकरीबन मतलब कितना एक आ जाता है एक्सपेंस, कितना एक्सपेंस इसमें आ जाता है?
नहीं, देखिए, एक्सपेंस तो ऐसा है कि अलग अलग चीज़ों के अलग अलग रेट हैं, कितना एरिया ग्राफ्ट का है, कैसा एरिया है, पेशेंट कितना इल है। आ, लेकिन एवरेज Plastic Surgery अगर कोई छोटा सा ग्राफ्ट करना है तो वो चीज़ जो है बहुत नॉर्मली जो है पच्चीस तीस हज़ार में आदमी आराम से करा सकता है और लोगों को करना चाहिए, ये डॉक्टरों को भी करना चाहिए, ताकि जो कुछ कम बजट के लोग हैं वो भी इस चीज़ से, क्या यही एक ब्रांच है जिससे लोग डरते हैं बहुत पैसा खर्च हो जाएगा हमारा और इसलिए भागते हैं। तो लोगों को उनकी खर्चे की पहुंच में जाके ट्रीटमेंट करेंगे तो ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठाएंगे। तो पच्चीस तीस हज़ार के आसपास हो जानी चाहिए सारी सर्जरीज।
डॉक्टर, मैं आखिर में आपसे एक जानना चाहूँगी, बस आप आपसे एक रिक्वेस्ट, मतलब आप अपने हमारे व्यूअर्स को इस टाइम पे एक मैसेज दीजिए।
इस पांडेमिक में मैं सिर्फ एक चीज़ सबसे कहना चाहूँगा, एक्चुअली ये सब्जेक्ट मेरा नहीं है, मैं plastic surgeon हूँ, लेकिन as per medical person corona का सभी लोग जानते हैं कि इसका कोई पर्टिकुलर ट्रीटमेंट नहीं है, तो वैक्सीन जो है वही एक ट्रीटमेंट है। तो आजकल एक भय बना हुआ है लोगों के अंदर कि भाई वैक्सीन ले लेंगे तो ऐसा हो जाएगा, वैक्सीन ले लेंगे तो बुखार आ जाएगा, वैक्सीन ले लेंगे तो डेथ हो जाएगी। ऐसा कुछ भी नहीं है। नेचुरल डेथ्स हैं, किसी में कभी ऐसा एक दो लोगों को हो जाता है, उससे भागे ना, आप वैक्सीन ज़रूर लें। जब भी आपका नंबर आ रहा है गवर्नमेंट के शेड्यूल के हिसाब से, वैक्सीन ही एक ऐसी चीज़ है जो आदमी को बचा पाएगी, क्योंकि अभी डॉक्टर और मेडिकल पैथी एक झोले खा रही है। अभी पूरा ट्रीटमेंट कभी होता है कि ये देना चाहिए, कभी होता है नहीं देना चाहिए। जो चीज़ें अभी डिबेट का विषय बनी हुई हैं उसमें एक चीज़ फाइनल है, क्योंकि वायरल डिजीज़ है, इसका एक ही इलाज है और वो है वैक्सीन। तो जब सारे लोग वैक्सीनेशन करवा लेंगे, सारे लोग इम्यूनाइज हो जाएंगे, सारे लोगों के अंदर एंटीबॉडी हो जाएंगी, तो ये वायरस हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। जैसे कि पुरानी बहुत सारे वायरल डिजीजेज में वैक्सीन के नाते से हम लड़ाई जीत गए हैं, तो ये लड़ाई भी हम वैक्सीन के नाते ही जीत पाएंगे।
Thank you so much sir, आपने आज हमें Plastic Surgery के बारे में काफ़ी कुछ अच्छा बताया है, जिसमें हमारे व्यूअर्स को काफ़ी हेल्प मिली होगी, जिनको Plastic Surgery के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं मालूम है, तो वो आज आपके इस इंटरव्यू से काफ़ी कुछ जान पाएंगे। आज के Health Mantra में बस इतना ही, और अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए Health Mantra.